Hello guys, good morning to all of you. Welcome back to Learn with Laxmi Sharma. आज है 6 मई 2022 और आज की करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, When was World Portuguese Language Day observed? विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस कब मनाया गया? आपके ऑप्शंस है फोर्थ मई, सेकेंड मई, थर्ड मई या फिफ्थ मई। इसका आंसर है ऑप्शन डी फिफ्थ मई। हर साल 5 मई को विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस मनाया जाता है और इस डे की एम है पोर्तुगीज लैंग्वेज के इंपॉर्टेंस को हाईलाइट करना, उसके बारे में बताना। पोर्तुगीज लैंग्वेज दुनिया भर में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है और आज के टाइम में लगभग दो सौ उनतीस मिलियन लोग इस भाषा को बोलते हैं। इस डे को originally Portuguese language and culture day के रूप में मनाया जाता था, लेकिन यूनेस्को ने 2019 में इसे चेंज करके वर्ल्ड पोर्तुगीज लैंग्वेज डे रख दिया। तब से इसे वर्ल्ड पोर्तुगीज लैंग्वेज डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which team has become the number one team in the world as per ICC's annual test ranking? ICC की वार्षिक टेस्ट रैंकिंग के अनुसार कौन सी टीम दुनिया की नंबर एक टीम बन गई है? आपके ऑप्शंस हैं इंडिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया या England. The correct answer is option C, Australia. Test ranking में ऑस्ट्रेलिया टॉप पर है, इंडिया सेकंड है और न्यूजीलैंड थर्ड है। टी ट्वेंटी रैंकिंग्स में इंडिया टॉप पर है, सेकंड इंग्लैंड है और थर्ड पाकिस्तान है। और ओडीआई रैंकिंग में न्यूजीलैंड टॉप पर है, सेकंड इंग्लैंड है, थर्ड ऑस्ट्रेलिया है और फोर्थ इंडिया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which athlete has become the first Indian women to win a gold medal at IWF Junior World Weightlifting Championship? आपके ऑप्शंस हैं ज्ञानेश्वरी यादव, हर्षदा शरद गरुड़, अंजलि पटेल या V Rithika. The correct answer is option B, Harshada Sarath Garud. Harshada Sarath Garud India के फर्स्ट एथलीट बन गई हैं जिन्होंने इस चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। ये चैंपियनशिप ग्रीस के हेराक्लियन में आयोजित की गई थी और हर्षदा शरद गरुड़ ने 45 किलोग्राम वेट कैटेगरी में ये गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने टोटल एक सौ तिरपन किलोग्राम का वेट लिफ्ट किया था, जिसमें से तिहत्तर किलोग्राम स्नैच में और तिरासी किलोग्राम क्लीन एंड जर्क में इन्होंने लिफ्ट किया था। इस चैंपियनशिप के अलावा इन्होंने अंडर 17 गर्ल्स का टाइटल भी जीता था, जो 2020 में आयोजित किया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, What is the GST revenue collection in April 2022, the highest ever collection? April 2022 में गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जिसे जीएसटी कहते हैं, उसका राजस्व संग्रह क्या है, जो अब तक का उच्चतम संग्रह है? आपके ऑप्शन है एक लाख अड़सठ हजार करोड़, एक लाख अड़तालीस हजार करोड़, एक लाख बासठ हजार करोड़ या एक लाख तिरपन हजार करोड़। इसका आंसर है ऑप्शन ए, एक लाख अड़सठ हजार करोड़। इस साल के मार्च में ये एक लाख बयालीस हजार करोड़ था और इस बार अप्रैल में लगभग बीस परसेंट इंक्रीज हुआ है।
ये है पिछले तीन मंथ के जीएसटी कलेक्शन, जिसमें मार्च 2022 में एक लाख बयालीस हजार करोड़ जीएसटी कलेक्शन था, फरवरी 2022 में एक लाख तैंतीस हजार करोड़ था और जनवरी 2022 में जीएसटी कलेक्शन एक लाख अड़तीस हजार करोड़ था। जीएसटी जिसे 1 जुलाई 2017 में पूरे इंडिया में इम्प्लीमेंट किया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, the Times Higher Education has released the 2022 edition of its impact rankings. What rank has India gained? इस रैंकिंग में इंडिया की कौन सी रैंक रही है? आपके ऑप्शंस है थर्ड, फिफ्थ, फोर्थ या सेवन्थ। इसका आंसर है ऑप्शन सी फोर्थ। इंडिया के 8 यूनिवर्सिटीज वर्ल्ड के टॉप 300 यूनिवर्सिटीज में शामिल हैं और इस रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया के वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी टॉप पर है। इसके बाद यूएसए के अरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी है और थर्ड रैंक पर कनाडा की वेस्टर्न यूनिवर्सिटी है। टाइम्स हायर एजुकेशन के रैंकिंग के अनुसार ऑल ओवर इंडिया में कैलकाटा यूनिवर्सिटी टॉप आई है। हमारा अगला क्वेश्चन है, who won snooker championship title 2022? Snooker championship 2022 का खिताब किसने जीता? आपके ऑप्शंस है Pankaj Advani, John Higgins, Steve Davis या रॉनी ओ सुलिवन। इसका आंसर है ऑप्शन डी रॉनी ओ सुलिवन। इन्होंने इंग्लैंड के जुड ट्रम्प को फाइनल्स में हराकर ये चैंपियनशिप जीता है और ये चैंपियनशिप 16 अप्रैल से 2 मई तक आयोजित की गई थी। इसे इंग्लैंड के क्रूसिबल थिएटर में आयोजित किया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, which state has topped in GST revenue collection growth in April? April में जीएसटी राजस्व संग्रह वृद्धि में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? आपके ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका या उत्तराखंड। इसका आंसर है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश जिसकी अप्रैल 2022 में जीएसटी कलेक्शन टोटल 196 करोड़ थी, जिसमें पिछले बार की तुलना में लगभग 90% का इजाफा हुआ और ये स्टेट जीएसटी कलेक्शन में सभी स्टेट से आगे है। हमारा अगला क्वेश्चन है, when is International Fire Fighters Day observed every year? अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस है फिफ्थ मई, फोर्थ मई, सेकंड मई या फर्स्ट मई। इसका आंसर है ऑप्शन बी फोर्थ मई। हर साल 4 मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस मनाया जाता है और इस डे की एम है उन फायर फाइटर्स को ट्रिब्यूट करना जिन्होंने ऑन ड्यूटी अपनी जान गंवा दी। ये फायर फाइटर्स हमारी सेफ्टी के लिए हमेशा आगे रहते हैं, इसलिए उन्हें ट्रिब्यूट करने के लिए हम इस डे को सेलिब्रेट करते हैं। सबसे पहले इस डे को 4 मई 1999 को सेलिब्रेट किया गया था और इस डे को जे जे एडमंडसन ने इंट्रोड्यूस किया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, which state has become the first state in India to cross 10 gigawatt of large scale solar installation? कौन सा राज्य बड़े पैमाने पर सौर स्थापना के 10 गीगावाट को पार करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? आपके ऑप्शन है गुजरात, हरियाणा, राजस्थान या पंजाब। इसका आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान।
ये report Markams India solar project tracker के द्वारा रिलीज की गई है, जिसमें राजस्थान इंडिया का पहला स्टेट बन चुका है जिसमें 10 गीगावाट का सोलर इंस्टॉलेशन किया गया है और इस स्टेट में लगभग 32.5 गीगावाट के इंस्टॉलेशन की कैपेसिटी है। राजस्थान, इसकी कैपिटल है जयपुर, इसके चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत और इसके गवर्नर है कालराज मिश्रा। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who will become the new chief executive officer of Amazon? Amazon के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बनेंगे? आपके ऑप्शंस हैं एंडी जैसी, संजीव कपूर, शशि सिन्हा या जेंस स्टोल्टेनबर्ग। इसका आंसर है ऑप्शन ए एंडी जैसी। ये है एंडी जैसी और इन्हें अमेजन का नेक्स्ट सीईओ बनाया जाएगा। ये 5 जुलाई को एज अ सीईओ ज्वाइन करेंगे और ये जेफ बेजोस को रिप्लेस करेंगे। अमेजॉन इसे 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को फाउंड किया गया था। इसके फाउंडर हैं जेफ बेजोस और इसका हेडक्वार्टर है सीटल, जो यूएसए के वॉशिंगटन में है। Our next question is, as per the World Press Freedom Index 2022 India rank dash. इस इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या रही है? आपके ऑप्शंस है 128, 135, 151st या 158। इसका आंसर है ऑप्शन डी 158। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के अनुसार भारत 150वां स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट को रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स ने रिलीज किया है और ये इस रिपोर्ट की ट्वेंटी एडिशन थी। इससे पहले लास्ट ईयर में इंडिया की रैंकिंग 142 रही थी और इस बार इंडिया की रैंक 150 रही। इसके अलावा कुछ और कंट्रीज हैं जैसे नेपाल, इसकी रैंकिंग सेवेंटी सिक्स रही, पाकिस्तान इसकी रैंकिंग 157 रही, श्रीलंका इसकी रैंकिंग 146 रही, बांग्लादेश इसकी रैंकिंग 162 रही, म्यांमार इसकी रैंकिंग 176 रही और नॉर्थ कोरिया इस इंडेक्स में सबसे वर्स्ट कंट्री रही जिसकी रैंकिंग 180 रही। इस लिस्ट में टॉप फाइव कंट्रीज है नॉर्वे, डेनमार्क, स्वीडन, एस्टोनिया और फिनलैंड। प्रेस फ्रीडम का मतलब होता है किस देश में सबसे ज्यादा जर्नलिस्ट को फ्रीडम दिया जाता है और इस रैंक में इंडिया की रैंक 150 रही। हमारा अगला क्वेश्चन है, Where has the twelfth Hockey India Sub Junior Men's National Championship 2022 begun? आपके ऑप्शंस है ओडिशा, जमशेदपुर, गोवा या न्यू दिल्ली। इसका आंसर है ऑप्शन सी गोवा। इसमें टोटल 29 टीम्स ने पार्टिसिपेट किया था और इसका फाइनल 15 मई को शेड्यूल किया गया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which former Wimbledon and US Open finalist has recently announced retirement from professional tennis? किस पूर्व विंबलडन और यूएस ओपन फाइनलिस्ट ने हाल ही में पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है? आपके ऑप्शंस हैं Jimmy Connors, Boris Becker, Pete Sampras या कैल्विन एंडरसन। इसका आंसर है ऑप्शन डी कैल्विन एंडरसन। इन्होंने हाल ही में प्रोफेशनल टेनिस से रिटायरमेंट की घोषणा की है।
ये एक साउथ अफ्रीकन टेनिस प्लेयर है जिन्होंने 35 साल की उम्र में रिटायरमेंट की घोषणा की है। ये विंबलडन और यूएस ओपन टूर्नामेंट में फाइनलिस्ट रह चुके हैं। ये 2017 के यूएस ओपन में फाइनल तक पहुंचे थे और 2018 के विंबलडन में फाइनल तक पहुंचे थे। हमारा अगला क्वेश्चन है, which university has won Khelo India University Game 2021? किस विश्वविद्यालय ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 जीता है? आपके ऑप्शंस है Lovely Professional University, Savitribai Phule University, Pune University या जैन यूनिवर्सिटी। इसका आंसर है option D Jain University. Jain University ने 20 गोल्ड, 7 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं और सेकंड आई है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी और थर्ड है पंजाब यूनिवर्सिटी। चलिए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के बारे में कुछ और बातें जान लेते हैं। इस बार इस गेम की सेकंड एडिशन थी जिसमें लगभग एक सौ नवासी कंट्रीज से चार हज़ार पाँच सौ उनतीस एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था और ये चैंपियनशिप श्री कांतिवीरा इंडोर स्टेडियम में आयोजित किया गया था, जिसमें इंडिया के टॉप स्विमर और टोक्यो ओलंपियन श्रीहरि नटराज ने इस इवेंट में ओथ लिया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, when is coal miners day observed every year? कोयला खनिक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस है थर्ड मई, फोर्थ मई, फिफ्थ मई या सिक्स्थ मई। इसका आंसर है ऑप्शन बी फोर्थ मई। हर साल 4 मई को कोयला खनिक दिवस मनाया जाता है। इस डे की एम है कोल माइनर्स के कंट्रीब्यूशन को हाईलाइट करना और हर साल हम उन्हें सम्मानित करने के लिए इस डे को सेलिब्रेट करते हैं। और सबसे पहला कोल माइन 1575 में स्कॉटलैंड के जॉर्ज ब्रूस ने खोला था। हमारा अगला क्वेश्चन है, which Indian Institute of Technology has signed an agreement with the Ministry of Earth Science India Meteorological Department to develop user friendly weather forecasting app? आपके ऑप्शंस है IIT Bengaluru, IIT Kanpur, IIT Roorkee या आईआईटी बॉम्बे। इसका आंसर है option D IIT Bombay. IIT Bombay ने वर्ल्ड की फर्स्ट चेयर प्रोफेसरशिप को भी लॉन्च किया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, the name of Mian ka Bada railway station was change to Mahesh Nagar halt, where is this railway station? ये रेलवे स्टेशन कहाँ है? आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा या पंजाब। इसका आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान। ये रेलवे स्टेशन राजस्थान के बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में है। हमारा अगला क्वेश्चन है, which discus thrower player has been provisionally suspended after testing positive for a drug? किस डिस्कस थ्रोअर खिलाड़ी को दवा के लिए सकारात्मक परीक्षण के बाद अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया है? आपके ऑप्शंस है अमित कुमार सरोहा, कमलप्रीत कौर, शक्ति सिंह या एकता भयान। इसका आंसर है ऑप्शन बी कमलप्रीत कौर। अभी इन्हें टेम्पररी सस्पेंड किया गया है, लेकिन अगर इनका दोष साबित हो जाता है तो इन्हें लगभग 4 साल के लिए बैन कर दिया जाएगा। इन्होंने 2021 में नेशनल रिकॉर्ड बनाया था जिसमें 65.06 मीटर का डिस्कस थ्रो किया गया था और इस बार के टोक्यो ओलंपिक में ये छठे स्थान पर रही थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who has been appointed as the chairman of the Central Board of Direct Taxes? आपके ऑप्शन है संगीता सिंह, जेबी मोहापात्रा, प्रशांत जावेरी या राजेश गोपीनाथ। इसका आंसर है ऑप्शन ए संगीता सिंह। ये 1986 बैच की इंडियन रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर हैं, जिन्होंने जेबी मोहापात्रा को रिप्लेस किया है। जेबी मोहापात्रा ये 30 अप्रैल 2022 को रिटायर हो चुके हैं। Central Board of Direct Taxes इसे 1964 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who will be appointed as the new secretary of the Ministry of Electronics and Information Technology? आपके ऑप्शन है अलकेश कुमार शर्मा, महेश वर्मा, प्रशांत जावेरी या तरुण कपूर। इसका आंसर है ऑप्शन ए अलकेश कुमार शर्मा। अलकेश कुमार शर्मा को Ministry of Electronics and Information Technology का न्यू सेक्रेटरी बनाया जाएगा। ये 1990 बैच के एक आईएएस ऑफिसर हैं और इस पोस्ट को ज्वाइन करने से पहले ये एडिशनल सेक्रेटरी और सेक्रेटरी इन कैबिनेट सेक्रेटरिएट थे। ये National Industrial Corridor Development Corp Limited के सीएमडी भी रह चुके हैं। सो गाइज, ये थे आज के टॉप 20 क्वेश्चंस। पिछले वीडियो में मैंने क्वेश्चन पूछा था, Who became the first United Kingdom PM to visit Sabarmati Ashram? इसका आंसर था बोरिस जॉनसन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। So the question is, recently who has been appointed as MD and CEO of Future Generali India Life Insurance? हाल ही में Future Generali India Life Insurance के एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आपके ऑप्शंस हैं Gilbert Houngbo, Harish Chandra Mishra, Bruce D Boyce या हिसाशी तकुची। सो गाइज, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं कल की करंट अफेयर्स की वीडियो में, और आप मेरे इंस्टाग्राम पर जाकर क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं। Thanks for watching and have a good day. Bye bye.